Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. तो आज आपके लिए हम लेकर आए हैं बायोलॉजी का Shift 1, 25 सितंबर का Shift 1 का Part 2, यानी कि हमने Shift 1 के 50 एमसीक्यूज ऑलरेडी सॉल्व कर लिए हैं और आज हम इस सेशन में बाकी के 50 एमसीक्यूज सॉल्व करेंगे। सो, इस सेशन में मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कि हम आपको 2021 में जो CET की एग्जाम हुई थी तो स्कोर बूस्टर में जितने भी PYQs दिए गए हैं 2021 के शिफ्ट वाइज जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एमसीक्यूज दिए गए हैं सारे एमसीक्यूज की हम आपको विथ सोल्यूशन प्रैक्टिस करवा रहे हैं और ये सेशन mhtcet 2022 के स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल होगा। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको बायो और फिजिक्स के सारे एमसीक्यूज यानी कि बायो के 600 एमसीक्यूज और फिजिक्स के 800 एमसीक्यूज विथ सोल्यूशन का पूरा का पूरा वीडियो मिलेगा। Okay, and this is absolutely free of cost. इसके लिए आपको कहीं पर भी कोई भी पेमेंट नहीं करनी है। इसके अलावा आपको मैथ्स और केमिस्ट्री का भी एमसीक्यू का विद आंसर, एमसीक्यू विद आंसर उसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाएगा और ये पीडीएफ आपको मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप पे और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Gyanlab एपी। तो जल्दी जल्दी टेलीग्राम ग्रुप के मेंबर बन जाओ ताकि आपको सारी की सारी पीडीएफ मिल जाए। तो let's start with our session. Start करते हैं हम अपने सेशन के साथ। बस उसके पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बता देती हूँ कि अगर आप लोगों ने अब तक अपना रिवीजन स्टार्ट नहीं किया है तो बच्चों अब रिवीजन स्टार्ट कर दो, क्योंकि अब आपके पास टाइम सच में बहुत कम बचा है। आपके लिए बायोलॉजी के सारे के सारे वन शॉट जो हैं, सारे के सारे वन शॉट जो हैं वो इस वीडियो में मिल जाएंगे। बायो के सारे 15 चैप्टर्स ऑफ क्लास 12 और फिजिक्स के Part 1 के जितने भी चैप्टर्स हैं 12th स्टैंडर्ड के वो इस वीडियो में मिल जाएंगे। अगर आपको बायोलॉजी के हर एक चैप्टर का इन डिटेल वन शॉट देखना है तो आप ये प्लेलिस्ट रेफर कर सकते हैं। अगर आपको सुपर रिवीजन करना है तो आप ये प्लेलिस्ट रेफर कर सकते हैं और फिजिक्स के सारे चैप्टर्स का वन शॉट आपको इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। चैप्टर वाइज एमसीक्यूज अगर आपको सॉल्व करने हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस और अच्छे से हो सके तो आप ये प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं जहां आपको बायो और फिजिक्स के एमसीक्यूज की प्रैक्टिस हो जाएगी। तो इसी तरीके से अब आपकी CET की तैयारी बिल्कुल नहीं रुकनी चाहिए। आप CET एग्जाम सब लोग दे सकते हैं और उसी के साथ साथ आपको अच्छे परसेंटाइल भी आए, इसीलिए हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं। And this is absolutely free of cost. तो यार लाइक बटन तो क्लिक कर ही दो पहले ही, लेकिन अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। CET एग्जाम के पहले ये हमारा टारगेट है कि 1 लाख सब्सक्राइबर्स अपने हो जाने चाहिए। तो सब लोग फटाफट से चैनल को शेयर करो, चैनल के मेंबर बन जाओ। Let's start with our today's session. ये रहा आपके लिए आज का पहला एमसीक्यू।
Okay, and your time starts now. In angiosperms, angiosperms मतलब क्या होते हैं? अपने सीड प्रोड्यूसिंग प्लांट। तो एंजियोस्पर्म में अपना जो प्लांट फॉर्म होता है, in angiosperms the embryo is formed from, अपना एम्ब्रियो कैसे बनता है? यस, टेल मी एवरीबॉडी। देखो हमने पढ़ा था ऐसा अपना फीमेल रिप्रोडक्टिव वर्ल है, इसके अंदर ओव्यूल है, ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सैक होता है। एम्ब्रियो सैक के पास तीन एंटीपोडल सेल्स होते हैं जो आगे जाके डीजनरेट हो जाते हैं। यहाँ पे दो सिनर्जिड्स होती हैं जो पोलन ट्यूब को अट्रैक्ट करती है और बीच में एग सेल होता है। तो ये बीच का जो एग सेल है ये हेप्लॉइड है, इसके पास एक मेल गैमेट आता है ये पोलन ट्यूब में से। तो ये मेल गैमेट और फीमेल गैमेट यानी कि ये एग सेल और ये मेल गैमेट मिलके सिनगैमी करते हैं, यानी कि सेक्सुअल फर्टिलाइजेशन करते हैं, जिसकी वजह से आपको जाइगोट मिलता है। और ये जाइगोट आगे जाके क्या बनाता है? आपका एम्ब्रियो बनाता है। प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, ये देखो यहाँ पे आपका जो सेकेंडरी एंडो सेकेंडरी न्यूक्लियस रहता है उसके साथ आपका सेकेंड मेल गैमेट फ्यूज होता है और ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं? ये ट्रिपल फ्यूजन करते हैं। ट्रिपल फ्यूजन की वजह से आपको प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस मिलता है और ये आगे जाके मेच्योर होकर ट्रिप्लॉइड एंडोस्पर्म बनाता है। सो एम्ब्रियो किससे बनेगा? जाइगोट से बनेगा, बाकी सब आपका एक्सेसरी पार्ट है। So option number C is the right answer. Let's move on to the next question and your time starts now. Dash is an intragenic interaction. इसमें से आपको ये जो चार एग्जाम्पल दिए हैं ये चैप्टर नंबर थ्री का क्वेश्चन है। हमने पढ़ा था कि नियो मेंडलिज्म के कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं। नियो मेंडलिज्म यानी कि जहाँ पर मेंडल के एक्सेप्शंस देखे गए थे, यानी कि जहाँ पर आपको लॉ ऑफ डोमिनेंस नहीं देखने को मिला, जहाँ पर आपको लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट देखने को नहीं मिला। तो जो नियो मेंडलिज्म थे वो दो टाइप के थे, एक इंटरजेनिक इंटरैक्शन और एक इंट्राजेनिक इंटरैक्शन। उसमें से हमने इंट्राजेनिक इंटरैक्शन के तीन टाइप्स पढ़े थे, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, को डोमिनेंस और मल्टीपल अलील। तो को डोमिनेंस किसका एग्जाम्पल है? इंट्राजेनिक इंटरैक्शन का है। और इंटरजेनिक इंटरैक्शन में क्या आता है आपका? एपिस्टेसिस, पॉलीजीन्स एंड प्लियोट्रॉपी, ये आपके इंटरजेनिक में आता है। यस एवरीबॉडी, इंट्रा यानी कि सेम जीन्स के बीच में, इंटर यानी दो अलग अलग जीन्स के बीच में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, time starts now. Complete the analogy. ये तो मैंने आपको इतना सिखाया, इतना सिखाया कि आपको ये सपने में भी इसका आंसर आना चाहिए। आपको गैमेट्स बताने हैं। कंप्लीट द एनालॉगी। एनालॉगी मतलब क्या होता है? आपको एक क्वेश्चन दिया है, बस उसी के रेफरेंस से आपको दूसरा क्वेश्चन बताना होता है। सो, यहाँ पर इस पर्टिकुलर जीनोटाइप का टोटल नंबर ऑफ गैमेट्स फोर बताया गया है, यानी कि इधर पे दो हाइब्रिड है, ये आपका वन या आपका टू। और नंबर ऑफ गैमेट्स के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या है? Two raise to N. N मतलब ये नंबर होता है। सो टू रेस टू टू यानी कि फोर गैमेट्स। इधर पे आपको कितने हाइब्रिड्स दिखाई दे रहे हैं? ये आपका एक हाइब्रिड है और ये होमोजाइगस है, तो इसको हम काउंट नहीं करेंगे। तो एन की वैल्यू कितनी मिली हमको? वन, यानी कि टू रेस टू वन कितना होता है? टू। तो टोटल कितने गैमेट्स मिलेंगे इधर पे हमको? दो गैमेट्स मिलेंगे। So option number D is the right answer. Next question, time starts.
Parenchymal circulation is observed in, parenchyma मतलब क्या होता है? अ, जो आपके सरफेस से एक्सचेंज होता है। जब आपको सरफेस एक्सचेंज या सरफेस सर्कुलेशन देखने को मिलता है तो वो कौन से टाइप के ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है? ये आपके चैप्टर नंबर 8 का क्वेश्चन है। हमने पढ़ा है कि सर्कुलेशन अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में अलग-अलग तरीके से होता है। मैंने आपको ये टेबल दिया था, याद है आपको 8th वाले चैप्टर में साइटोप्लाज्म से अपना न्यूट्रिएंट्स कौन एक्सचेंज करता है? अमीबा, पैरामोशियम, यस। फिर ओपन टाइप सर्कुलेशन कौन दिखाता है? स्पॉन्जेस, क्योंकि स्पॉन्जेस की बॉडी ऐसी होती है और ये पोरीफेरा फाइलम को बिलोंग करते हैं। प्लेनेरिया फ्लैट वर्म्स है, आपके टेक्स्ट बुक की जो थियोरी उधर दी गई है कि फ्लैट वर्म्स में पैरेन्काइमा टाइप का सर्कुलेशन देखने को मिलता है, यानी कि बॉडी सरफेस से ये सर्कुलेशन करते हैं। Next question, total number of chromosomes in a human spermatid is. Spermatid क्या होता है? आपके पास यहाँ पर प्रिमोर्डियल जर्मिनल सेल है, ये प्रिमोर्डियल जर्मिनल सेल ग्रोथ करता है, यानी ये पहले ग्रोथ फेज दिखाता है, तो ग्रोथ फेज से आपको मिलता है आपका प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के बाद ये आपका क्या करेगा? मैचुरेशन, मतलब ये आपका ग्रोथ फेज है, फिर ये आपका मैचुरेशन फेज है, और अब आपका चालू होगा मल्टीप्लिकेशन फेज, यानी कि मियोसिस। तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट कैसा है? ये आपका डिप्लॉयड होता है। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में जब मियोसिस 1 होता है तो मियोसिस 1 की वजह से आपको दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स मिलते हैं, और ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स कैसे होते हैं? हेप्लॉइड होते हैं, करेक्ट। अब इनमें जब मियोसिस 2 होगा तो मियोसिस 2 की वजह से इधर से दो हेप्लॉइड स्पर्मेटिड्स मिलेंगे, यहाँ से दो हेप्लॉइड स्पर्मेटिड्स मिलेंगे। तो स्पर्मेटिड का क्रोमोसोम नंबर कितना होता है? स्पर्मेटिड का क्रोमोसोम नंबर होता है हेप्लॉइड, यानी कि 23। So option number D is the right answer. ये देखो, ये आपके स्पर्मेटिड्स है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये असर्शन और रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन है। आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दिए गए। समझो कि फीमेल का मेंस्ट्रुअल साइकिल के बाद एग ओव्यूलेट हुआ। ओव्यूलेटरी साइकिल, ओव्यूलेटरी फेज कौन से दिन में स्टार्ट होता है? फोर्टीन्थ डे पे स्टार्ट होता है। तो एग ओव्यूलेट हुआ और ओव्यूलेशन होने के बाद उसका फर्टिलाइजेशन भी हो गया स्पर्म के साथ, और फर्टिलाइजेशन होकर वो जाइगोट बना और जाइगोट डेवलप होकर एम्ब्रियो बन गया। तो अब आपका यूटरस में, यूटरस में इधर पे एम्ब्रियो इम्प्लांट हो गया है। तो फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या बनना स्टार्ट हो जाता है? एच सी जी हार्मोन बनना स्टार्ट हो जाता है, जो कि प्रेगनेंसी हार्मोन है। तो स्टेटमेंट नंबर 1 करेक्ट है। अब स्टेटमेंट नंबर 2 क्या बताया गया है? H C G degenerates corpus luteum, जबकि ये उल्टा है। H C G hormone corpus luteum को डीजनरेट नहीं करता है, इनफैक्ट ये कॉर्पस ल्यूटियम को क्या करता है? एनहांस करता है, ये उसकी डेवलपमेंट को डबल करता है ताकि एम्ब्रियो डेवलपमेंट हो सके। तो this statement is wrong. It enhances corpus luteum and it does not inhibit. ये कॉर्पस ल्यूटियम को इनहिबिट नहीं करता, ये उसको एग्जिबिट करता है, यानी कि उसको स्टिम्युलेट करता है। So option number 2 is false. तो इस हिसाब से अपना राइट आंसर क्या आएगा? Option number B. Next question, identify the incorrect statement regarding starch. Okay, ये आपके क्लास 11 बायोमोलिक्यूल्स का चैप्टर है। हमने अलग-अलग टाइप के कार्बोहाइड्रेट्स पढ़े थे, तो उसमें हमने पढ़ा था पॉलीसैकेराइड्स। स्टार्च सबसे पहली बात तो ये प्लांट का शुगर है, आलू में आपको स्टार्च देखने को मिलता है, हमारी बॉडी में स्टार्च नहीं होता, हमारी बॉडी में ग्लाइकोजन होता है।
तो स्टार्च के दो स्ट्रक्चर्स आपको देखने मिलते हैं। Starch is nothing but long chain of glucose, और ये ग्लूकोज की जो अरेंजमेंट है वो अल्फा ग्लूकोज के फॉर्म में अरेंज होती है, ठीक है, बीटा ग्लूकोज में नहीं अरेंज होता है। बट स्टार्च की दो टाइप्स होते हैं, एक होता है अमाइलोज और एक होता है अमाइलोपेक्टिन। अमाइलोज शुगर जो होती है ये स्ट्रेट चेन शुगर होती है, ये देखो ये आपकी अमाइलोज शुगर है, ये आपके अमाइलोपेक्टिन शुगर है, दोनों ग्लूकोज से बनी है, बट ये स्ट्रेट चेन है और ये ऐसे बीच बीच में से ब्रांच बन जाती है। तो ऑप्शन सी भी करेक्ट है और ऑप्शन डी भी करेक्ट है, इधर दिया है। देखो स्टार्च किससे बना है, ये आपके अल्फा ग्लूकोज से बना है, दोनों के दोनों फॉर्म्स अल्फा ग्लूकोज से बने हैं, तो बीटा ग्लूकोज का सवाल ही पैदा नहीं होता। और ये आपके it is stored in plants and it is completely insoluble in water, ये देखो तो ऑप्शन नंबर डी भी राइट है, ए भी राइट है, सी भी राइट है, सिर्फ ऑप्शन नंबर बी आपका ऑड वन स्टेटमेंट है। So this is your right answer. इधर तक पक्का सबको समझ में आया है? All right, next question, the substance gliotoxin is produced by. Okay, अब ये कोई एक पर्टिकुलर सब्सटेंस है, ये कौन से पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म स्पीशीज से प्रोड्यूस होता है? सो, जब भी हम किसी भी ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक सब्सटेंस के प्रोडक्शन की बात करते हैं, यानी कि अपने एनहांसमेंट वाले चैप्टर का इधर पे कॉन्सेप्ट आता है। हमने पढ़ा था microbials as bio microbes as bio control agent, तो उसमें हमने पढ़ा था कि हम एक ऑर्गेनिज्म की मदद से दूसरे ऑर्गेनिज्म को किल करते हैं। तो वहां पर हमने क्या पढ़ा था, ट्राइकोडर्मा, ये जो फंगस की स्पीशीज है ये अलग अलग टाइप के केमिकल्स बनाती है। It's see it is a free living fungus जो रूट के आजू बाजू में प्रेजेंट होता है, और ये क्या करते हैं, ये सॉइल ऑर्गेनिजम्स को किल करते हैं ताकि हमारे रूट को कोई नुकसान ना पहुंचे। और ये फंगस कुछ स्पेसिफिक केमिकल बनाते हैं जैसे कि viridin, gliotoxin, gliovirin etcetera. So option number A is the right answer. मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, सिर्फ वन शॉट लेक्चर देखने से आपके ये सारे क्वेरी सॉल्व होंगे क्या? नहीं होंगे। इसीलिए वन शॉट लेक्चर के साथ साथ टेक्स्ट बुक का थरली रीडिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। अब जिन बच्चों के पास टाइम नहीं है, जिनकी आत्मा अभी अभी जागने वाली है, तो उन बच्चों के लिए वन शॉट अगर वो पढ़ते हैं तो उनके फिफ्टी परसेंटाइल आएंगे। जो बच्चे one shot plus text book को रीड करेंगे उनके सेवेंटी फाइव परसेंटाइल आएंगे। जो बच्चे one shot plus text book plus MCQ practice करेंगे उन बच्चों के आराम से नाइन्टी प्लस परसेंटाइल आ सकते हैं। इसीलिए मैं बार बार आपको बोल रही हूँ, CET एग्जाम में आज तक कभी भी टेक्स्ट बुक के बाहर का कुछ नहीं आया है, हमेशा टेक्स्ट बुक के बीच में से ही पूछा गया है। और आपको मैं फिर से बोल रही हूँ कि सिर्फ नॉन डिलीटेड सिलेबस ही करना है, तो जितना दिया है उतना भी अगर आप अच्छे से करके जाओगे तो भी आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आने के चांसेस हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। ये रहा आपका next question. The concept which suggest that the active site of an enzyme. देखो सबसे पहली बात तो हमारा जो एंजाइम होता है, इस एंजाइम के एक्टिव साइट होते हैं। समझो ये आपका एक एक्टिव साइट है, ये आपका एक एक्टिव साइट है। यहाँ पे कोई सबस्ट्रेट आके बाइंड करेगा, यहाँ पे कोई सबस्ट्रेट आके बाइंड करेगा। ओके, तो अगर कोई एंजाइम ऐसा है जिसका एक्टिव साइट फ्लेक्सिबल हो तो उस टाइप के एंजाइम को या उस टाइप के मॉडल को हम क्या बोलते हैं? हमने एंजाइम के इंटरैक्शन को लेके दो स्ट्रक्चर पढ़े थे, एक लॉक एंड की मॉडल और एक induced fit model. Lock and key model में हमने क्या पढ़ा था कि स्पेसिफिक सबस्ट्रेट के लिए स्पेसिफिक एंजाइम प्रेजेंट होता है, तो ये लॉक एंड की मॉडल है। इंड्यूस फिट मॉडल में क्या होता है कि आपका जो एंजाइम होता है वो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है, यानी कि अगर वो सबस्ट्रेट उसके शेप का नहीं भी रहा तो भी एंजाइम थोड़ा सा स्ट्रक्चर एडजस्ट करेगा और सबस्ट्रेट को लेके उसको डिसॉल्व कर देगा, यानी उसको डाइजेस्ट कर देगा। तो that is induced fit model, और ये मॉडल ज़्यादा एप्लीकेबल है यूनिवर्सली। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो, अभी तक जिन बच्चों ने इंटरव्यू के लिए फॉर्म नहीं भरा है, सब लोग फटाफट से इंटरव्यू का फॉर्म भर दो, गूगल फॉर्म भर दो। अगर बंद हो गया है तो ठीक है, लेकिन अगर फॉर्म अब तक चालू है तो आप फॉर्म भर दीजिए। जल्दी हम आपके लिए टॉपर्स इंटरव्यू लेकर आने वाले हैं ताकि एच एस सी 2023 के जो एस्पिरेंट्स हैं उनको स्ट्रैटेजी पता चल सके। और आपके इस क्वेश्चन का आंसर क्या है मुझे बता दो। जब आप डीएनए रेप्लिकेशन करते हो तो आपके जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं डीएनटीपी, ये डीएनटीपी को हम कैसे एक्टिवेट करते हैं, कौन से एंजाइम की मदद से? देखो, आपको अगर डीएनए रेप्लिकेशन करना है, यानी एक डीएनए से आपको दो डीएनए स्ट्रैंड बनाना है, आपको इसका भी कॉपी बनाना है, इसका भी कॉपी बनाना है, तो डीएनए बनता किससे है? न्यूक्लियोटाइड से बनता है। और न्यूक्लियोटाइड पहले कैसे प्रेजेंट होते हैं? डीएमटी के डीपी के फॉर्म पे, यानी कि deoxyribose mono deoxyribonucleotide mono tri monophosphate, sorry D M M sorry D N M P, deoxyribose nucleotide monophosphate, ये ऐसे प्रेजेंट होते हैं। तो हमको मोनो को क्या करना होता है? ट्राई में कन्वर्ट करना होता है, यानी इनको एक्टिवेट करना होता है। तो एटीपी एनर्जी से फॉस्फोरस लेके हम अपने न्यूक्लियोटाइड्स को एक्टिवेट करते हैं, और एटीपी एनर्जी से हम फॉस्फोरस कैसे लेते हैं? फॉस्फोराइलेज एंजाइम की मदद से। आपको मैंने ये टेबल बताया था, याद है सबको? इसके नीचे भी और बहुत सारे मैंने ये दिए थे, पॉइंट्स दिए थे। फॉस्फोराइलेज एंजाइम क्या करता है? न्यूक्लियोटाइड्स को एक्टिवेट करता है। So option number D is the right answer. Gyrase enzyme आपको हेलिकल स्ट्रक्चर देगा, एसएसबीपी आपका रिकॉइलिंग प्रिवेंट करेगा, और हेलिकेज एंजाइम हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करता है, फॉस्फोराइलेज एक्टिवेशन करता है। Next question, all the seminiferous tubules at the posterior surface of testis form a network. Network मतलब क्या होता है? Group of structure. तो समझो ये आपका टेस्टिस है, यहाँ पे आपके सेमिनिफेरस ये है, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स है, और इनके अंदर अपना सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। तो ये जितने भी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल इकट्ठा होकर क्या बनाते हैं? ऐसे एक वेब लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। और इस वेब लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं? रेटे। रेटे मतलब क्या होता है? वेब, उलझा हुआ जाल, यानी कि नेटवर्क के जैसा स्ट्रक्चर। तो आपको जो ये वेब लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है इसको बोलते हैं रेटे टेस्टिस। और ये रेटे टेस्टिस से आगे जाके वास डिफरेंस निकल, वास इफरेंस निकलता है। तो option number A is the right answer, यानी कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से आपका निकलता है रेटे टेस्टिस, फिर रेटे टेस्टिस से बनता है वास इफरेंशिया, फिर वास इफरेंशिया से एपिडिडाइमिस, और फिर एपिडिडाइमिस से वास डिफरेंशिया। तो option number A is the right answer. Next question, in a conjugated enzyme when the prosthetic group is, conjugated enzyme मतलब क्या होता है?
डिराइव्ड एंजाइम, डिराइव्ड एंजाइम यानी कि कंप्लीट एंजाइम। समझो ऐसा कोई आपका एंजाइम है, ओके, इसका ये एक्टिव साइट है, तो एक्टिव साइट के पास हमने यहाँ पर और यहाँ पर आ, कुछ ग्रुप्स लगाए हैं, मतलब इनऑर्गेनिक ग्रुप की हम मदद लेते हैं या ऑर्गेनिक ग्रुप की मदद लेते हैं ताकि एंजाइम एक्टिवेट हो सके। एंजाइम को एक्टिवेट करने के लिए हम कोई एक्स्ट्रा प्रोस्थेटिक ग्रुप की मदद लेते हैं। प्रोस्थेटिक यानी सपोर्टर ग्रुप। तो अगर वो सपोर्टर ग्रुप ऑर्गेनिक होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, और अगर इनऑर्गेनिक होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे। ये मैंने आपको लेक्चर में पांच बार रिपीट करवाया था। ऑर्गेनिक प्रोस्थेटिक ग्रुप को क्या बोलते हैं और इनऑर्गेनिक प्रोस्थेटिक ग्रुप को क्या बोलते हैं। ऑर्गेनिक प्रोस्थेटिक ग्रुप को हम बोलते हैं कोएंजाइम और इनऑर्गेनिक प्रोस्थेटिक ग्रुप्स को हम क्या बोलते हैं, कोफैक्टर। यस, कोफैक्टर के एग्जाम्पल हमने देखे थे magnesium, zinc, iron etcetera etcetera. और ऑर्गेनिक के एनएडी, एफएडी, एफएमएन, ये सारे एग्जाम्पल देखे थे। किसको किसको याद है सब लोग बताओ कमेंट में जल्दी जल्दी। चलो ये देखो, ये आपका ऑर्गेनिक को हम बोलेंगे कोएंजाइम। ओके चलो next question, which of the following is not an old world monkey. Okay, ये मैंने आपको बहुत बार बोला है। आपका जो चैप्टर नंबर फाइव है उसमें जो टेबल नंबर 5.13 दिया गया और 5.11, ये दो टेबल्स आपको कंपलसरी लर्न करने मैंने बोला है। बेसिकली वो जो ब्लू वाला बॉक्स है जहाँ पर आपको बताया गया है कि ओल्ड वर्ल्ड मंकी के एग्जाम्पल्स क्या है, न्यू वर्ल्ड मंकी के एग्जाम्पल्स क्या है, तो वो टेबल मैंने आपको कई दफ़ा लर्न करने बोला है। तो इसमें से ओल्ड वर्ल्ड मंकी का एग्जाम्पल कौन सा नहीं है, स्क्विरल मंकी। ये देखो, या सॉरी 5.17, 5.11 नहीं, 5.17 वाला जो टेबल है, ये टेबल आपको कंपलसरी लर्न करना है। स्पेशली प्रोसिमी वाला ग्रुप और इसके एग्जाम्पल्स आपको कंपलसरी लर्न करना है। तो ये जितने भी एग्जाम्पल है ये सारे ओल्ड वर्ल्ड मंकी के एग्जाम्पल है, but squirrel monkey new world monkey का एग्जाम्पल है। Yes, next question, the mucosal epithelium of vagina stores. हमने क्या पढ़ा था कि फीमेल का जो वजाइना होता है यहाँ पे आपके स्पर्म्स एंटर करते हैं, तो वजाइना के पास कौन सी शुगर होती है जो स्पर्म को एनर्जी देती है स्विम करने के लिए? यस, सोच के बताओ। एनिमल्स में कौन सा शुगर प्रेजेंट रहता है? लैक्टोज मैमरी ग्लैंड में प्रेजेंट होता है, तो ये वजाइना में नहीं आएगा। ग्लूकोज आपके ब्लड में प्रेजेंट होता है। माल्टोज शुगर आपके बॉडी में प्रेजेंट नहीं होती है, यह आपको शुगर केन जूस से मिलती है। सुक्रोज और फिर ग्लूकोज वगैरह पोटैटो से मिलता है, माल्टोज वगैरह। तो वजाइना में क्या प्रेजेंट होता है? एनिमल शुगर, क्योंकि ह्यूमन एनिमल है। तो एनिमल शुगर कौन सा है? Glycogen. So option number D is right. आपके टेक्स्ट बुक के लाइन में जब मैंने पढ़ाया था तब भी मैंने आपको बोला था ये अंडरलाइन करके रखो रखो। तो आपके वजाइना के लेयर में कौन सा शुगर प्रेजेंट होता है? Glycogen. Next question, which hormone is produced by plants in adverse environmental condition. समझो कि बाहर का एनवायरमेंटल कंडीशन बहुत ज़्यादा अनफेवरेबल है, तो अनफेवरेबल कंडीशन में भी प्लांट को अगर सर्वाइव करना है तो ऐसे कंडीशन में प्लांट कौन सा हार्मोन सेक्रेट करता है? देखो, गिबरलिन्स ग्रोथ प्रमोटिंग हार्मोन है, ये प्लांट की हाइट को बढ़ाएगा।
इथिलीन ग्रोथ प्रमोटिंग और इनहिबिटिंग दोनों हार्मोन है, ये डीग्रीनिंग इफेक्ट दिखाता है। ऑक्सिन ग्रोथ प्रमोटिंग हार्मोन है, ये एपिकल डोमिनेंस कॉज करता है। लेकिन ये तीनों हार्मोन्स फेवरेबल कंडीशन में बनते हैं। अनफेवरेबल कंडीशन में, स्ट्रेस कंडीशन में हमारे प्लांट को जो डॉर्मेंट बना देता है, जो एब्सिशन कर देता है, सारे पत्तों को नीचे गिरा देता है, वो हार्मोन कौन सा होता है? Abscisic acid. So option number B is the stress hormone. Okay, next question, bio prospecting मतलब क्या? ओके, देखो आपको मैं कुछ मीनिंग बताती हूँ। Okay, development of new sources of genes, organisms and other valuable product from nature, ये एक डेफिनेशन है। ओके, देखो दूसरा डेफिनेशन क्या है? प्रोडक्शन ऑफ ट्रांसजेनिक प्लांट। जब आप दो अलग अलग जीन्स को इन्वॉल्व करके न्यू प्लांट बनाते हो ताकि उसमें से new quality, new nutrition add कर सको, तो इसको हम बोलते हैं बायोफोर्टिफिकेशन, यानी कि इंप्रूवमेंट इन न्यूट्रिशन। ठीक है, इसको हम बोलेंगे बायोफोर्टिफिकेशन। थर्ड वाला पॉइंट क्या है? Introduction of varieties of traditionally used, sorry, introduction of varieties traditionally used into farming and horticulture. तो ये आपका एग्जाम्पल क्या आएगा? यहाँ पे आपका बायोटेक्नोलॉजी आएगा। Yes everybody. Setting up safari park, zoology park and botanical garden, तो ये आपका बायोडाइवर्सिटी आएगा, आप नेचर को प्रोटेक्ट कर रहे हो। लेकिन जब आप न्यू स्पीशीज की खोज कर रहे हो तो उसको बोलते हैं प्रोस्पेक्ट। जैसे कि समझो आपको किसी कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आप उस कॉलेज का जाके ब्रोशर लेके आते हो, उस ब्रोशर को हम प्रोस्पेक्टस बोलते हैं। इस कॉलेज के फीचर्स क्या हैं, इस कॉलेज के फीचर्स क्या हैं, फिर उसमें से जो कॉलेज आपको अच्छा लगता है आप वो कॉलेज सिलेक्ट करते हो। तो वैसे ही हम जीन्स, ऑर्गेनिजम्स और न्यू चीज़ें प्रोस्पेक्ट करते हैं, यानी सर्च करते हैं, तो उसको बोलते हैं bio prospecting. So option A is the right answer. Next question, angiosperms में जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो कितने गैमेट्स इन्वॉल्व होते हैं? देखो ये अपना एम्ब्रियो सैक है, इधर तीन एंटीपोडाल सेल्स हैं। एंटीपोडाल सेल्स का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कोई रोल नहीं होता है। ये सिनर्जिड्स हैं, सिनर्जिड्स का भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कोई रोल नहीं होता है। ये सेकेंडरी न्यूक्लियस है, सेकेंडरी न्यूक्लियस, और यहाँ पे in angiosperms during sexual reproduction the number of gametes involve, gametes के बारे में पूछा गया है। तो यह आपका एग सेल है, ये आपका एग सेल है, इसको हम बोलते हैं फीमेल गैमेट। तो ये एक गैमेट हो गया, ठीक है, और मेल्स के दो गैमेट यूज होते हैं, ठीक है, एक मेल गैमेट इधर जाएगा, एक मेल गैमेट इधर जाएगा। तो ये एक मेल गैमेट, ये एक मेल गैमेट और ये एक फीमेल गैमेट, टोटल कितने गैमेट्स हो गए? तीन गैमेट्स हो गए, करेक्ट। सेकेंडरी न्यूक्लियस गैमेट नहीं है, ये सेल है, ये गैमेट नहीं है, ये डिप्लॉइड सेल है। सो टोटल कितने गैमेट्स यूज हो रहे हैं? दो मेल गैमेट्स यूज हो रहे हैं, एक फीमेल गैमेट यूज हो रही है, तो टोटल तीन मेल गैमेट, अ, तीन गैमेट्स यूज हो रहे हैं। Next question, the prey population are kept under control by. अभी प्रे मतलब क्या होता है? अ, जैसे कि समझो मैं किसी मच्छर की बात कर रही हूँ, प्रे एंड प्रिडेटर की हम बात करते हैं, ठीक है। तो आ, कोई मच्छर है, उसका पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है, तो मुझे अगर उस मच्छर के पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है तो मुझे छिपकली का पॉपुलेशन बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि छिपकली इस मच्छर को खा जाएगी। यानी कि छिपकली अपनी क्या हो गई, प्रिडेटर हो गई, और मॉस्किटो अपना क्या हो गया, प्रे, यानी ये शिकारी है और ये शिकार है। तो शिकार को अगर कंट्रोल करना है, अगर प्रे के पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है, तो मुझे किसकी मदद लेनी पड़ती है, प्रिडेटर की, यानी प्रिडेशन करना पड़ता है। करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजय, अरे आंसर भी दिख गया, ठीक है चलो, पर देखते हैं राइट है कि नहीं है। अभी मैंने ए तो टिक किया है, बट ये आंसर अपना राइट है कि नहीं है वो तो पता चलना चाहिए। चलो देखते हैं। अजय, अपने अजय सर नहीं, कोई अजय है, वो एक रिपोर्ट रीड कर रहे हैं पॉपुलेशन डायनामिक्स की, किसी एरिया का पॉपुलेशन रिपोर्ट उनको दिया गया है, जहां पर उनको एक इक्वेशन मिला है एन, और उनको फाइंड आउट करना है कि ये एन की वैल्यू क्या है। हमने पढ़ा था ना N is equals to N T plus blah blah blah, कुछ तो हमने पढ़ा था, एन टी प्लस वन एक इक्वेशन पढ़ा था, birth rate plus immigration minus death rate plus emigration, ऐसा कुछ हमने पढ़ा था, याद आया आपको? तो ये देखो हमने क्या पढ़ा था कि आपका जो एन होता है, that N is your population density. आपके एरिया में कितने बच्चे पैदा हुए, कितने बच्चे बाहर से आए, कितने लोग की डेथ हुई, कितने लोग आपके एरिया को छोड़कर गए, इससे पता चलता है कि आपका पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होगा। So N denotes density. Natality के लिए हम बी यूज़ करते हैं, माइग्रेशन के लिए हम आई और ई यूज़ करते हैं, क्योंकि माइग्रेशन दो टाइप का होता है, इमिग्रेशन एंड एमिग्रेशन, और इमिग्रेशन के लिए हम आई यूज़ करते हैं। सो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है, जो कि पॉपुलेशन की डेंसिटी बताता है। ठीक है, चलो next question. Okay, question number 170, मतलब कि ये आपका सत्तरवां क्वेश्चन है। आपको ये भी असर्शन एंड रीजनिंग टाइप के स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। स्टेटमेंट वन क्या है? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। देखो सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम हमने किधर पढ़ा था? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में पढ़ा था। तो sympathetic nervous system has stimulating effect on heart beat and inhibitory effect is seen in digestion. ये करेक्ट स्टेटमेंट है। देखो आपको एक ऐसा टेबल दिया था टेक्स्ट बुक में जो मैंने आपको बोला था पढ़ने के लिए, यहाँ पर आपको सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के पॉइंट्स दिए थे, यहाँ पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के पॉइंट्स दिए थे, और आपको बताया था कि कौन से ऑर्गन को ये इंक्रीज करेगा और डिक्रीज करेगा, करेक्ट। तो sympathetic nervous system heart beat control करता है पर डाइजेशन में कोई एक्टिविटी नहीं दिखाता, तो फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू है। Second statement, sympathetic nervous system decreases arterial blood pressure. नहीं, ये ब्लड प्रेशर और हार्ट बीट दोनों को इंक्रीज ही करेगा, ये डिक्रीज नहीं करेगा। और ये एक्साइटेशन, हाँ, सो ऑप्शन नंबर टू जो है, स्टेटमेंट नंबर टू जो है ये फॉल्स है, सिर्फ स्टेटमेंट नंबर वन आपका राइट है। कैसे पता चला मुझे? क्योंकि देखो मैंने आपको ये टेबल पढ़ने बोला था आपके टेक्स्ट बुक में जो दिया गया है सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक का। आपका हार्ट बीट इंक्रीज होता है और डाइजेशन प्रोसेस क्या होता है, डिक्रीज होता है, करेक्ट। ये देखो डाइजेशन प्रोसेस डिक्रीज होता है, सो ऑप्शन नंबर, ये देखो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में डाइजेशन प्रोसेस डिक्रीज हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो रहा है ना सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के वजह से, तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के वजह से ब्लड प्रेशर इंक्रीज होना चाहिए, बट इधर क्या दिया है, डिक्रीज दिया है, सो स्टेटमेंट टू रॉन्ग है, स्टेटमेंट वन राइट है। Next question, DNA fragments formed cleavage by restriction enzymes are separated by. Okay, ओके, जब आप रेस्ट्रिक्शन एंजाइम करते हो, यानी कि जब हम आर डी एन ए टेक्नोलॉजी करते हैं, तो आर डी एन ए टेक्नोलॉजी में हम ऐसे बड़े से डीएनए में से छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स कट करते हैं, restriction fragment length polymorphism RFLP, ठीक है। ओके, तो इसमें आप इन फ्रेगमेंट्स को आपस में सेपरेट कैसे करोगे? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यूज करके आपने जो फ्रेगमेंट्स फॉर्म किए हैं इनको आप सेपरेट कैसे करोगे, यानी कि इन स्ट्रैंड्स का आप बैंड कैसे क्रिएट करोगे, कैसे पता चलेगा कि कौन से डीएनए स्ट्रैंड पे कौन सा सीक्वेंस है और आपको कौन सा सैंपल चाहिए। इसके लिए हम यूज करते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस की टेक्निक। किसकी यूज करते हैं? इलेक्ट्रोफोरेसिस की टेक्निक। रेस्ट्रिक्शन मैपिंग हम यूज करते हैं लिंकेज फाइंड आउट करने के लिए कि कौन से ऑर्गेनिज्म के बीच में कितना कनेक्टिविटी है, पेडिग्री एनालिसिस करने के लिए। सेंट्रीफ्यूगेशन हम यूज करते हैं semi conservative DNA find out करने के लिए कि कितना डीएनए प्रीवियस जनरेशन से मैच कर रहा है। अल्ट्रासोनिफिकेशन यहाँ पे नहीं आता, ये हम लाइपोफिकेशन में यूज करते हैं, यानी लिपिड्स को ब्रेक डाउन करने के लिए। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस यानी कि आप इलेक्ट्रोफोरेसिस की मदद से डीएनए स्ट्रैंड्स को सेपरेट करते हो, जिससे आपको पता चलता है कि आपका वीएनटीआर कौन सा है। So option number B is right answer. Next question, which one of the following was found in biopiracy case for patenting the healing properties of turmeric. देखो हमने तीन बायोपायरेसी के एग्जाम्पल पढ़े थे। सबसे पहला एग्जाम्पल हमने पढ़ा था नीम का, कि हमसे नीम का ये कॉन्ट्रैक्ट छीन लिया गया था, हमारा नीम चुरा लिया गया था। फिर हमने पढ़ा था राइस का और फिर हमने पढ़ा था हल्दी का। तो नीम नीम का पेटेंट चुराने वाली कंपनी कौन सी थी? यूएसडीए, अमेरिकन कंपनी थी। राइस का पेटेंट चुराने वाली कंपनी कौन सी थी? टेक्सास कंपनी थी। तो ये कंपनी ने नीम का पेटेंट चुराया, ये कंपनी ने राइस का पेटेंट चुराया। इन्होंने हमको एग्रीकल्चरल मतलब पे, हमको पेटेंटिंग के कुछ रूल्स बताए। तो मिसिसिपी के जो पेटेंटर्स थे इन्होंने टर्मरिक की पेटेंटिंग चुराई थी। मिसिसिपी के मेडिकल सेंटर में जो लोग काम कर रहे थे, जो इंडिया से ही गए थे, उनको पता था हल्दी के क्या बेनिफिट्स हैं, तो इन्होंने हल्दी के पायरेसी की थी। So option number C is the right answer, क्योंकि आपको इधर सिर्फ टर्मरिक का पायरेसी पूछा गया है, किसने टर्मरिक की चोरी की थी। सो अमेरिकन रिसर्चर्स जो मिसिसिपी यूनिवर्सिटी के थे। Correct. Next question, primary succession of aquatic habitat. देखो हमने दो टाइप का हैबिटेट पढ़ा है, एक एक्वेटिक मतलब एक हाइड्रार्क सक्सेशन पढ़ा था हमने जिसमें हम पानी का डेवलपमेंट पढ़ते हैं, एक जेरार्क सक्सेशन हमने पढ़ा था। तो हाइड्रार्क सक्सेशन में प्राइमरी सक्सेशन में फाइटोप्लैंक्टन्स होता है, फिर उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेज आता है, फिर नेक्स्ट स्टेज आता है, ऐसे पूरा हमने अलग अलग स्टेजेस पढ़े थे। तो हाइड्रार्क सक्सेशन यानी एक्वेटिक हैबिटेट में रीड स्वाम्प स्टेज आने से पहले कौन सा स्टेज आता है? मैंने आपको बोला था कि आपको ये फेजेस पूरे याद करने हैं। पहला स्टेज होता है फाइटोप्लैंक्टन, दूसरा होता है सबमर्ज्ड, तीसरा होता है सबमर्ज्ड फ्री फ्लोटिंग, फिर चौथा होता है रीड स्वाम्प स्टेज। तो रीड स्वाम्प स्टेज के पहले कौन सा स्टेज आता है? फ्री फ्लोटिंग स्टेज आता है। So option number A is the right answer. Correct है? याद है कि नहीं है सबको? यस, ओके। चलो नेक्स्ट अपना क्या क्वेश्चन आएगा? Filiform apparatus of synergid helps in.
देखो ये अपना एम्ब्रियो सैक है, ये अपने एंटीपोडल सेल्स हैं, ये सेकेंडरी न्यूक्लियस है और ये अपना एग सेल है, ठीक है। अब इधर पे ये जो सिनर्जिड्स प्रेजेंट होते हैं, ये सिनर्जिड्स के ऊपर ऐसा जो हेयर लाइक सीलिया प्रेजेंट होता है, ये सीलिया क्या करता है, ये ऐसा केमिकल सेक्रेट करता है जो पोलन ट्यूब को अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, पोलन ट्यूब को गाइड करे। सो, ये सिनर्जिड्स को हम क्या बोलते हैं, फिलीफॉर्म अपैरेटस। क्या बोलते हैं ये सिनर्जिड्स को हम, फिलीफॉर्म अपैरेटस। तो फिलीफॉर्म अपैरेटस क्या करता है, ये पोलन ट्यूब को अपनी तरफ खींचता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। So it guides pollen tube towards the egg. So option number C is the right answer, correct. Next question, अरे डायग्राम आपको इधर दे दिया, चलो देखते हैं कितने लोग डायग्राम देख के आंसर बताते हैं। चलो आप भी क्या याद रखोगे, मेरे राज में आपको डायग्राम मैंने पहले ही दे दिया है। क्या बोला है, during conduction of nerve impulse passing out of potassium rapidly from axoplasm to extracellular. देखो आपका इंपल्स कंडक्ट हुआ है और आपका पोटेशियम आयन फटाफट फटाफट बाहर जा रहा है और आपकी सोडियम आयन की एंट्री बंद हो रही है, मतलब अंदर से पोटेशियम आयन बाहर जा रहा है, ओके, और बाहर से सोडियम आयन की एंट्री बंद हो रही है, मतलब सारे के सारे पॉजिटिव चार्जेस के दरवाजे बंद हो रहे हैं। अंदर के पोटेशियम आयन को हमने बाहर निकाल दिया और अब बाहर के सोडियम आयन को हम अंदर नहीं आने दे रहे हैं, मतलब अंदर सिर्फ नेगेटिविटी बन जाएगी। तो इस स्टेट को हम क्या बोलते हैं, जब आपका धड़ाधड़ पोटेशियम आयन बाहर भागने लगे और सोडियम की एंट्री बंद हो जाए, तो इस स्टेट को हम क्या बोलते हैं, क्या होता है इधर पे, यस बोलो। देखो पहले जब आपका न्यूरॉन न, ये अपने रेस्टिंग फेज में होता है, पोलराइज्ड फेज में होता है, तो अंदर नेगेटिविटी होती है, बाहर पॉजिटिविटी होती है, करेक्ट। ये आपका रेस्टिंग पोटेंशियल है, ओके। जब अंदर पॉजिटिविटी बढ़ जाए और बाहर नेगेटिविटी हो जाए तो ये डीपोलराइजेशन स्टेज हो जाता है। लेकिन जब अंदर वापस से नेगेटिविटी आ जाए और सारे पॉजिटिव आयंस बाहर आ जाएं तो ये हो जाता है आपका repolarisation state. So option number A is the right answer. Next question, which one of the following is not a characteristic feature of WBC? WBC के कौन से कैरेक्टर्स इन ऑप्शंस में से मैच नहीं करते? डब्ल्यूबीसी में आपको अलग-अलग टाइप के न्यूक्लियस देखने को मिलते हैं, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर सेल्स पीएमएन, ये हमने पढ़ा है, बेसोफिल, इओसिनोफिल, आपका न्यूट्रोफिल, सबके न्यूक्लियस अलग-अलग होते हैं, मल्टीलोब्ड, बायलोब्ड, याद आ रहा है? हाँ। डब्ल्यूबीसी अमीबॉइड मूवमेंट दिखाता है, यानी ये कैपिलरीज के कहीं से भी चला जाता है, जैसे बिल्ली कैसे छोटी सी जगह से चली जाती है, वैसे डब्ल्यूबीसी अमीबा के जैसे कहीं से भी चला जाता है, और उस मूवमेंट को हम बोलते हैं डायपेडेसिस। और डब्ल्यूबीसी में आपके न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, आरबीसी के पास न्यूक्लियस नहीं होता, इसीलिए आरबीसी को हम बोलते हैं ई न्यूक्लिएट, करेक्ट। लेकिन डब्ल्यूबीसी के पास न्यूक्लियस होता है। तो absence of nucleus and mitochondria ये आरबीसी की कैरेक्टरिस्टिक है, it is not WBC character. तो ये आपका ऑड ऑप्शन है। So option number B is the right answer. Next question, अब आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम को लेकर, जिसका आपको आंसर देना है। ये आपके क्लास इलेवेंथ के एक्सक्रीशन चैप्टर में से दिया गया है, ठीक है, ओके।
तो हमने क्या पढ़ा है उसमें प्रोटोनेफ्रिडिया, मेटानेफ्रिडिया, नेफ्रॉन्स, इन सब के बारे में हमने पढ़ा है। तो हमने क्या देखा है कि कॉकरोच के पास माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं। आपको करेक्ट पेयर मैच करके बताना है, ठीक है। हमारे कॉकरोच के पास माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं, करेक्ट, यस। मेटानेफ्रिडिया अर्थवर्म के पास होता है, सिर्फ option number C correct pair है। और आपके ग्रीन ग्लैंड्स जो होते हैं ये एम्फिऑक्सस के पास होते हैं और कुछ कुछ नेफ्रॉन्स आपके प्लेनेरिया के पास होते हैं। सो सारे के सारे पेयर्स रॉन्ग है, इसमें से करेक्ट ऑप्शन क्या है? सिर्फ option number C. Next question, ये भी आपके एक्सक्रीशन चैप्टर वाला है, यानी क्लास 11 चैप्टर का है। रेनिन हार्मोन जो हमने पढ़ा था, देखो ये वो डबल एन वाला रेनिन नहीं है, डबल एन वाला रेनिन यानी जो लैक्टोज को ब्रेक डाउन करता है, जो हमने molecular basis of inheritance lac operon में पढ़ा था, ये वो रेनिन नहीं है। ये कौन सा रेनिन है? ये आपके किडनी वाला रेनिन है, यानी कि जब हमारे ब्लड में सोडियम का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो जाता है तो उसको बैलेंस करने के लिए ये रेनिन हार्मोन क्या करता है, it converts your angiotensinogen to angiotensin 1, क्योंकि इसका क्या फंक्शन होता है, देखो ये फ्लो चार्ट हमने पढ़ा था, हमारे किडनी से जो रेनिन हार्मोन निकलता है ये एंजियोटेंसिनोजेन को एंजियोटेंसिन 1 में कन्वर्ट करता है और ये एंजियोटेंसिन 1 एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट होके ACTH हार्मोन बनाती है, जिसकी मदद से हमारा ब्लड सर्कुलेशन बढ़, अच्छा हो जाता है, करेक्ट। और कभी-कभी ब्लड प्रेशर बढ़ भी जाता है। सो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए रेनिन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है। So option number A is the right answer. Yes, चलो next question, assertion and reasoning type question. आपको स्टेटमेंट 1 क्या बोला गया है, lymph does not contain RBC and platelets, इधर एंड आएगा, ठीक है। So this is the true statement. Lymph from lymphatic vessel is discharged into arteries. देखो lymph is nothing but your water like solution, इसके अंदर आपके लिम्फोसाइट्स यानी फाइटर सेल्स होते हैं, डब्ल्यूबीसी सेल्स होते हैं, करेक्ट। तो ये जो लिम्फ, लिम्फेटिक वेसल का जो न्यूट्रिएंट होता है वो आर्टरीज में कभी डिस्चार्ज नहीं होता, वो वेन्स में डिस्चार्ज होता है। तो सेकंड स्टेटमेंट आपका फॉल्स है। ये देखो आपकी थ्योरी में दिया गया है। लिम्फ के पास, लिम्फ के पास क्या होता है, किधर गया किधर गया किधर गया, हाँ, it contains, it does not contain RBC and platelets, इनके पास आरबीसी और प्लेटलेट्स नहीं होते, और ये अपना जो भी कंटेंट है वो किसके अंदर डिस्चार्ज करते हैं, वेन्स के अंदर डिस्चार्ज करते हैं। So statement 1 is correct but statement 2 is incorrect, correct. चलो next question, availability of water takes place, sorry, plays a key role in deciding mode of excretion in an organism. Thus animals are ammonotelic, thus animals that are ammonotelic are usually dash animal. देखो कौन से एनिमल के पास कितना वाटर अवेलेबल है।
यस, yes, कौन से ऑर्गेनिज्म के पास कितना वाटर अवेलेबल है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो ऑर्गेनिज्म कौन सा वेस्ट प्रोडक्ट एक्सक्रीट करेगा। अगर बहुत ज़्यादा पानी है तो डायरेक्ट अमोनिया एक्सक्रीट करेगा, अगर पानी कम है तो वो यूरिया एक्सक्रीट करेगा, और कम है तो वो यूरिक एसिड एक्सक्रीट करेगा। तो जो एनिमल्स पानी में ही रहते हैं उनके पास तो बहुत ज़्यादा पानी है तो वो डायरेक्ट अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं, क्योंकि अमोनोटेलिक बोला गया है। देखो ये टेबल मैंने आपको लर्न करने बोला था। अमोनिया के लिए आपको ज़्यादा पानी चाहिए अमोनिया एक्सक्रीट करने के लिए, यूरिया के लिए 50 एम एल चाहिए और यूरिक एसिड के लिए 10 एम एल चाहिए। तो हम यूरिया एक्सक्रीट करते हैं। क्या एक्सक्रीट करते हैं हम? देखो इधर पे एग्जाम्पल्स क्या दिए गए हैं आपको। Yes, 500 ml of water is required, blah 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 blah. Okay, तो यहाँ पर हमको क्या बोला गया है कि जिस ऑर्गेनिज्म के पास जितना पानी रहेगा वो वैसा वेस्ट एक्सक्रीट करता है। सो एक्वेटिक, देखो अमोनोटेलिज्म ऑर्गेनिजम्स कहाँ पर देखने को मिलते हैं हमको? पानी में, यानी कि ये एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, करेक्ट। आर्बोरियल जो बर्ड्स वगैरह होते हैं ये एनिमल्स, और जेरिक एनिमल्स यानी कि जो ड्राई कंडीशन में रहते हैं, एकदम कोल्ड या ड्राई कंडीशन में रहते हैं, ये दोनों यूरिक एसिड एक्सक्रीट करते हैं, और टेरेस्ट्रियल एनिमल्स यूरिया एक्सक्रीट करते हैं। So option number B is the right answer. Next question, चलो अब इधर पे भी मैंने आपको ये टेबल दे ही दिया है तो अब इसका भी आंसर बता ही दो मुझे। कितना हिंट तो मैंने तुमको दे दिया, CET वाले इतना बोनस नहीं देते होंगे जितना बोनस मैंने दे दिया है। अब इसके बावजूद भी बहुत सारे बच्चे मार्क्स कमेंट करते हैं और पूछते हैं मैम मेरा इतना मार्क्स आया है, क्या ये अच्छा है? तो देखो मैं आपको बताती हूँ, एटलीस्ट अगर आप थर्टी प्लस स्कोर कर रहे हो तो you are on good stage, अभी के लिए वो गुड है। अगर आप फोर्टी प्लस स्कोर कर रहे हो तो you are on very good stage, और अगर आप फोर्टी फाइव से ज़्यादा स्कोर कर रहे हो तो आप एक्सीलेंट नहीं बोलूंगी मैं, लेकिन आप वेरी वेरी गुड स्टेज पे हो। एक्सीलेंट कब होगा? जब आप 48 प्लस स्कोर करोगे, यानी कि एक या दो क्वेश्चंस अगर आपके रॉन्ग होंगे तो ही आपको मैं बोलूंगी कि आपकी कंडीशन एक्सीलेंट वाली कंडीशन है, अदरवाइज आप इन कैटेगरीज में बिलोंग करते हो। तो अब आपको क्या करना है, आपका ये क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस जब हो जाएंगे तो आपको कमेंट करना है कि आपको मार्क्स कितने आए और आपको खुद को रिमार्क देना है, मैम मुझे इतने मार्क्स मिले, ओके, और ये मेरा टोटल कंडीशन है। यानी कि आप सेशन वन, अभी देखो इस सेशन में आपको कितने मार्क्स मिले आप वो बताओ फिफ्टी में से, और वन प्लस टू फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को मिला के आपको कितने मार्क्स मिले वो बताओ। तो समझो, चलो पहले मैं इसका आंसर बता देती हूँ। एपीब्लेमा सेल यानी कि अपना जो रूट हेयर का सेल होता है, ये जो एपीब्लेमा सेल, एपिडर्मल सेल जिनको हम बोलते हैं, ये एपिडर्मल सेल इलोंगेट होके क्या बनाता है, रूट हेयर बनाता है। So option number B is the right answer. ये देखो डायग्राम देखो सब लोग इधर पे, सी एपिडर्मल सेल को ही हम एपिब्लेमा सेल बोलते हैं, जो आगे जाके रूट हेयर का स्ट्रक्चर बनाते हैं। हाँ, तो मैं आपको क्या बोल रही थी, सबसे पहले आप आज के सेशन का मार्क्स बताओगे कि पार्ट टू वाले सेशन में आपको कितने मार्क्स आए हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद सेम कमेंट को आगे कंटिन्यू करोगे कि कंबाइंड मार्क्स आपके कितने हैं, कंबाइंड पार्ट वन प्लस टू के मार्क्स आपको कितने आए हैं हंड्रेड में से। अगर आप सिक्सटी प्लस वाले कंडीशन में हो तो यानी कि आपकी कंडीशन ओके है, आपकी कंडीशन ओके है। अगर आप सेवेंटी प्लस स्कोर कर रहे हो तो आप गुड कंडीशन में हो, अगर आप एटी प्लस स्कोर कर रहे हो तो आप वेरी गुड कंडीशन में हो, ओके। और अगर आपके मार्क्स हंड्रेड, सॉरी, नाइन्टी प्लस हैं तो आप वेरी वेरी गुड हो, और अगर आपके मार्क्स नाइन्टी फाइव प्लस हैं तो आप एक्सीलेंट कंडीशन में हो। तो आपको आज के सेशन का भी कमेंट करना है मार्क्स, और प्लस दोनों सेशन का मिला के कमेंट करना है, तो इससे मुझे पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन कितनी हो रही है। और फिर नेक्स्ट शिफ्ट कब लाऊंगी मैं, वो आपके मार्क्स के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। चलो next question, which one of the following hormone is not secreted by adenohypophysis. देखो हमने पढ़ा था हाइपोफिसिस मतलब क्या होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड, एडिनो मतलब एंटीरियर यानी कि आगे वाला पार्ट। पिट्यूटरी ग्लैंड के दो लोब्स होते हैं, एक एंटीरियर पिट्यूटरी को हम बोलते हैं एडिनो हाइपोफिसिस, पोस्टीरियर पिट्यूटरी को हम बोलते हैं न्यूरोहाइपोफिसिस। न्यूरोहाइपोफिसिस कोई हार्मोन बनाता नहीं है, ये सिर्फ स्टोर करता है, ये हाइपोथैलेमस के हार्मोन स्टोर करता है। बड़ा डॉन जो एक देश में अपने दो चमचों को छोड़ के आ गया है तो हाइपोथैलेमस बड़ा डॉन है, ये दो चमचों को छोड़ देता है, एडीएच को छोड़ के आता है और ऑक्सीटोसिन को छोड़ता है, किसके पास, पोस्टीरियर पिट्यूटरी के पास, यानी कि न्यूरोहाइपोफिसिस के पास। तो एडिनोहाइपोफिसिस में कौन से हार्मोन्स नहीं बनते? यस एवरीबॉडी, देखो एंटी डायूरेटिक यानी एडीएच हार्मोन ये आपके पोस्टीरियर पिट्यूटरी में बनता है, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन ये आपके एंटीरियर पिट्यूटरी में बनता है, thyroid stimulating hormone anterior pituitary, lactogenic hormone anterior pituitary. ये वाला जो हार्मोन है ये एंटीरियर पिट्यूटरी में नहीं बनता। So option A is the right answer. Yes, ये देखो ये जो दो हार्मोन्स हैं ये आपके पोस्ट एंटी पोस्टीरियर पिट्यूटरी में बनते हैं, और ये बाकी के सारे के सारे हार्मोन्स किधर बन रहे हैं, ये आपके एंटीरियर पिट्यूटरी में बन रहे हैं। चलो next question, okay, cerebrospinal fluid is secreted by the following except. Okay, CSF, CSF के अंदर क्या होता है भैया, it contains oxygen and nutrients, और ये किसको पास किया जाता है, हम ये न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन किसको देते हैं, ब्रेन के सेल्स को, यानी कि न्यूरॉन्स को पास करते हैं ये न्यूट्रिएंट्स। तो हमारा जो सीएसएफ है इसके अंदर, मतलब ये कहाँ कहाँ से बनता है, सीएसएफ किधर किधर से सेक्रेट होता है, एपेंडाइमल सेल से ये सिक्रीट होता है, कोरोइड प्लेक्सस से सिक्रीट होता है। कोरोइड प्लेक्सस यानी ब्लड वेसल्स का बंडल, प्लेक्सस यानी बंडल, कोरोइड यानी ब्लड, ये वेसल, ओके। और पिया मैटर आपका ये ऊपर का ड्यूरा मैटर, फिर इसके बाद नीचे एरेक्नॉइड मैटर, फिर उसके बाद ये पिया मैटर आता है और इसके नीचे आपका ब्रेन रहता है। तो इधर से आपका जो ब्लड वेसल का बंडल होता है इसको बोल, ये आपका पिया मैटर है, ये आपका कोरोइड प्लेक्सस है। और एपेंडाइमल सेल्स आपके बीच बीच में जहाँ जहाँ पे कैविटी होती है वहाँ एपेंडाइमल सेल्स प्रेजेंट रहते हैं। तो ये तीनों पार्ट जो है ये सीएसएफ बनाते हैं, लेकिन न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स सिर्फ हार्मोन सेक्रेट करते हैं, ये सीएसएफ नहीं बनाते। So option D is the right answer. ये देखो, ये आपका कोरोइड प्लेक्सस है, इधर से आपका जिधर जिधर रेड वाला पार्ट है वो आपका सीएसएफ बनाएगा। ये आपके एपेंडाइमल सेल्स हैं, ये आपका वेंट्रिकल्स है, वेंट्रिकल्स के अंदर भी सीएसएफ स्टोर होता है, आपके कोरोइड प्लेक्सस से भी सीएसएफ स्टोर होता है, सिर्फ आपके न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स सीएसएफ नहीं बनाते। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसको अच्छे से देखो, ये आपके क्लास इलेवेंथ एक्सक्रीशन चैप्टर का पार्ट दिया गया है। आपको पहले लेबल्स देखने हैं और कौन सा करेक्ट फंक्शन है वो आपको मैच करना है। ए का पार्ट क्या है? ए इज योर ग्लोमेरुलस, और ग्लोमेरुलस का काम क्या होता है? ब्लड फिल्ट्रेट छोड़ना। तो ए का फंक्शन क्या दिया है? It receives glomerular filtrate. No, this is wrong. यहाँ पे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट कलेक्ट नहीं होता, यहाँ पे ग्लोमेरुलस अभी सिर्फ ब्लड कंटेन कर रहा है, it is not containing glomerular filtrate. B क्या है? B is your descending loop of Henle, और ये मेम्ब्रेन एकदम थिन होती है, इसीलिए ये वाटर को परमिएबल होती है, करेक्ट। तो बी का आपको थिक वॉल बोला है, सो दिस इज रॉन्ग। ए वाला भी रॉन्ग है, ये वाला भी रॉन्ग है, क्योंकि इधर पे थिक की जगह क्या आना चाहिए? थिन आना चाहिए। अब सी का लेबल देखो, this is your DCT, distal convoluted tubule. इधर पे आपका सोडियम पोटेशियम वगैरह एब्जॉर्ब होगा, लेकिन जो मैक्सिमम ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन होना था वो पीसीटी में हो गया था, करेक्ट। तो सी का लेबल देखो, selective reabsorption of glucose and amino acid, no, selective reabsorption इधर नहीं होगा, सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन पीसीटी में होता है। सो सी का लेबल भी रॉन्ग है। डी वाला लेबल देखो, ये आपका कलेक्टिंग डक्ट है, ये क्या करेगा? रीअब्जॉर्प्शन करेगा, जो भी बचा कुचा चीज है वो आपका रीअब्जॉर्प्शन होगा। तो आपके ए से क्या क्या आया उसके बेसिस पे डिपेंड होता है कि डी क्या क्या रीअब्जॉर्ब करेगा, क्योंकि फाइनल स्टेज आपका डी में ही होने वाला है। So only option number B is correct answer, यानी कि डी का लेबलिंग करेक्ट है। यस, देखो ये डायग्राम देखो, पीसीटी में आपका मैक्सिमम रीअब्जॉर्ब, ये देखो ये प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है, इधर पे मैक्सिमम ग्लूकोज अमीनो एसिड्स का रीअब्जॉर्प्शन हो रहा है, करेक्ट। आपका जो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले होता है ये मेम्ब्रेन थिन होती है, ascending loop of membrane thick होती है, और कलेक्टिंग डक्ट में आपका सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होता है। समझ में आई बात? यस। और देखो ये जो डीसीटी वाला पार्ट है, इधर पे तो ग्लूकोज एब्जॉर्ब ही नहीं हो रहा, जबकि इधर क्या बोला है कि ये ग्लूकोज को एब्जॉर्ब करता है डीसीटी वाले पार्ट में। So this is wrong. Okay, next question. अब यहाँ पे भी आपको मैच द कॉलम करना है, ठीक है। ओके, इनहिबिन क्या करता है, आपको करेक्ट मैच फाइंड आउट करना है। इनहिबिन हार्मोन क्या करता है, ये आपके एफएसएच प्रोडक्शन को इनहिबिट करता है। थायरोक्स, थायरोक्सिन हार्मोन क्या करता है, ये आपके बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। So this is false, this is true.
ऑक्सीटोसिन क्या करता है? ऑक्सीटोसिन हमारी बॉडी में कॉन्ट्रैक्शन करता है और इसको हम बर्थ हार्मोन बोलते हैं। So this is also false. Aldosterone क्या करता है? ये एंटीबॉडीज नहीं बनाता है, ये हमारी बॉडी में विटामिन डी का एब्जॉर्प्शन करता है और सेक्स हार्मोन्स प्रोड्यूस करता है। So this is also wrong. Only option number B is right pair. और ये आपको कब पता रहेगा? जब आप सारे हार्मोन्स के फंक्शन पढ़ोगे। चलो next question, in the chromosome DNA is associated with histone and non histone proteins. देखो हमने न्यूक्लियोसोम का स्ट्रक्चर पढ़ा था, ये अपने हिस्टोन प्रोटीन्स हैं, ओके, और यहाँ से अपना डीएनए जाता है और यहाँ अपना एक नॉन हिस्टोन प्रोटीन होता है जिसको हम एच वन हिस्टोन बोलते हैं। तो ये H two A, H two B, H three, H four, H two A, H two B, H three, H four, ऐसे histone plus non histone proteins ये दोनों साथ में मिलकर डीएनए के साथ बाइंड करते हैं। ये हमको कौन से साइंटिस्ट ने बताया था? कॉर्नबर्ग ने 1974 में। So option number C is the right answer. Next question, column one और कॉलम टू को पेयर करना है। अब ये भाई अगर आपने आपके ह्यूमन इवोल्यूशन चैप्टर फाइव का जो लास्ट वाला टेबल है, अगर वो टेबल आपने पढ़ा है तो ही इसका आंसर आएगा, नहीं तो इसका आंसर नहीं आएगा। और ठीक है, ये आंसर नहीं भी आया तो भी चलता है। मैंने आपको बोला ना कि हंड्रेड में से अगर आपके नाइन्टी फाइव आंसर्स राइट आए, चार पांच आंसर अगर रॉन्ग आए तो भी ठीक है, आपका परसेंटाइल तो भी नाइन्टी फाइव प्लस ही आएगा। तो ये आंसर जिसको आता है तो भाई मेरी तरफ से आपको सल्यूट है कि कौन से ऑर्गेनिज्म का एग्जिस्टेंस कौन से ईयर में स्टार्ट हुआ था। इसका तो टेबल ही लर्न करना पड़ेगा जो मुझसे नहीं होगा। ये देखो, ये सारे के सारे आपके टेबल, ये पीरियड वाला सेक्शन आपको लर्न करना है। ये बहुत रेयरली पूछा जाता है बट पूछ सकते हैं। Okay, next question, the variety of frugivorous organisms. Frugivorous मतलब क्या होते हैं? जो सिर्फ फ्रूट्स खाते हैं। तो ऐसे बर्ड्स या ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो सिर्फ फ्रूट खाते हैं वो हमको रेन फॉरेस्ट के जंगल में ज़्यादा देखने को मिलते हैं as compare to temperate regions. ऐसा क्यों? रेन फॉरेस्ट में ऐसा क्या खास होता है? उधर पे साल भर बारिश होती है और जहाँ साल भर बारिश होती है वहाँ पे प्लांट्स की ग्रोथ कंटिन्यूअस होती है। सो टेम्परेट रीजन में क्या होता है, कंडीशन सीजन टाइम टाइम के हिसाब से बदलता है, तो उधर हमेशा फ्रूट्स नहीं होंगे। ओके, कांस्टेंट क्लाइमेट कंडीशन नहीं रहता रेन फॉरेस्ट में। हाँ, फ्रूगीवोरस एनिमल्स आपको रेन फॉरेस्ट में क्यों देखने को मिलेंगे? क्योंकि उधर साल भर फ्रूट्स प्रोड्यूस होगा, करेक्ट। रेनफॉल से कुछ लेना देना नहीं है, रेनफॉल हो रही है वो ठीक है, बट फ्रूट्स भी तो रहने चाहिए और फ्रूट्स आपको साल भर मिलेंगे, उधर ही आपको ये ऑर्गेनिजम्स देखने को मिलेंगे। So because of the C option. Next question, filtration slits are small slits present in between adjacent dash of Bowman's capsule. देखो हमने क्या पढ़ा है, ये अपना बोमेन्स कैप्सूल है, ओके, ऐसा इधर पे आपका ग्लोमेरुलस आता है, करेक्ट। अब यहाँ पे हमने एक चीज पढ़ी है कि यहाँ पे आपके ऐसे कोई सेल्स होते हैं, ऐसे पंजे के जैसे सेल्स होते हैं, ठीक है, और इनके पास ऐसी स्लिट्स प्रेजेंट होती हैं ऐसे।
याद आया? और ये बीच बीच में फिल्ट्रेशन स्लिट्स प्रेजेंट है। तो इन सेल्स को हम क्या बोलते हैं, ये देखो, ये आपके पोडोसाइट्स है और पोडोसाइट्स के बीच बीच में जो जगह प्रेजेंट है जहां से आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट अंदर आएगा, बीच की जो फिल्ट्रेशन स्लिट है यहाँ से आपका जो ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट अंदर आएगा, इस स्लिट को हम बोलते हैं फिल्ट्रेशन स्लिट, जो पोडोसाइट्स के बाजू बाजू में प्रेजेंट होती है। Yes, next question, the marker genes in the vector P B R three two two plasmid discovered by Bolivar and Rodrigues, strain number three two two is used in genetic engineering experiment because, हम यही प्लास्मिड क्यों यूज करते हैं? Because it has no role in identification of transformed cells. No, this is false. Transformation cell बताने में तो ये हेल्प करेगा ही ना। It have sites of origin of replication, सारे प्लास्मिड के पास होता है, तो P B R three two two ही क्यों यूज करना है? They are important for replication after transformation. No, किसी भी प्लास्मिड से हम रेप्लिकेशन कर सकते हैं। They have unique site for insertion of foreign DNA. Yes, P B R three two two के पास स्पेसिफिक लोकेशन होती है जहां पे आपका फॉरेन डीएनए बाइंड करता है। So option number D is the actual right reason. Next question, which type of water is available to the plants for absorption? Okay, अभी ये तो भाई आपको आना ही चाहिए, नहीं तो आपके ऊपर लालत है। ठीक है, चलो बताओ कौन सा वाटर एब्जॉर्प्शन के लिए अवेलेबल रहता है प्लांट्स के पास? चार टाइप के वाटर हमने पढ़े थे। ग्रेविटेशनल वाटर यानी जो नीचे चला जाता है, कंबाइंड वाटर जो केमिकल के साथ बाइंड होता है, हाइग्रोस्कोपिक वाटर जो सॉइल के साथ कंबाइन हो जाता है, और बचा आपका capillary water. So capillary water is only, uh, uh, available for absorption by roots. ये देखो हमने पढ़ा था ना, ये ग्रेविटेशनल वाटर नीचे चला गया, आपका हाइग्रोस्कोपिक वाटर सॉइल के साथ बाइंड हो गया, बचा capillary water. Next question, the genes for incomplete sex linkage are situated on. देखो लिंकेज मतलब क्या होता है, दो जीन्स के बीच में एकदम कम जगह प्रेजेंट होती है। ओके, समझो ये अपना कोई सेक्स क्रोमोसोम है, ये एक्स क्रोमोसोम है और ये अपना वाई क्रोमोसोम है, ठीक है। अब ये दोनों का स्ट्रक्चर अलग अलग है, यहाँ पर अलग जीन्स है तो इसको बोलेंगे नॉन होमोलोगस रीजन, और यहाँ पर सेम जीन्स है तो इसको बोलेंगे होमोलोगस रीजन। जो होमोलोगस रीजन होता है यहाँ पे सेम जीन्स प्रेजेंट होते हैं, तो यहाँ पर आपको क्रॉसिंग ओवर देखने को मिलती है, और क्रॉसिंग ओवर होगा मतलब आपको रिकॉम्बिनेशन देखने मिलेगा, यानी कि न्यू वेराइटी फॉर्म हो रही है, और न्यू वेराइटी के वजह से हमको पुराने कैरेक्टर्स रिपीट होते हुए नहीं दिखाई देते हैं, यानी कि यहाँ पे लेस लिंकेज होता है, और लेस लिंकेज को हम क्या बोलते हैं, इनकम्प्लीट सेक्स लिंकेज। तो इनकम्प्लीट सेक्स लिंकेज किधर होता है, होमोलोगस रीजन में या नॉन होमोलोगस रीजन में? It happens in homologous region of X and Y chromosome, क्योंकि नॉन होमोलोगस रीजन में जीन्स मैच नहीं करते, तो इधर पे जो जीन एक्स क्रोमोसोम के पास है वो उधर ही रहेगा, जो वाई के पास है वो उधर ही रहेगा। तो नॉन होमोलोगस रीजन में आपको कंप्लीट लिंकेज देखने को मिलता है, होमोलोगस रीजन में आपको इनकम्प्लीट लिंकेज देखने मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके चलो, Following are the functions of placenta except. अभी इसमें से आपको तीन फंक्शंस प्लेसेंटा के दिए गए हैं, सिर्फ एक फंक्शन आपका प्लेसेंटा का फंक्शन नहीं है, तो वो कौन सा फंक्शन है देखो। Which functions are of placenta? पहला, supply of oxygen and nutrients to foetus, this is true. आपका प्लेसेंटा क्या करता है? It arrest contraction of uterine wall during pregnancy, this is also true. Placenta कभी भी यूटरस को कॉन्ट्रैक्ट नहीं होने देगा, नहीं तो प्रेगनेंसी मेंटेन ही नहीं होगी, मिसकैरेज हो जाएगा। It maintains the thickness of endometrium, this is also true. It stimulates FSH production, no, this is false. आपका प्लेसेंटा एफएसएच नहीं प्रोड्यूस करता, this is a false statement. It inhibits FSH production. तो option number D is the right answer. Next question, oliguria is a condition in which urine output is less than dash ml per day in adults. Yes, यानी कि समझो आपको दिन में डैश एम एल से कम सुसु आ रही है तो आपको बोलेंगे कि आपका अक्यूट रीनल फेलियर या अक्यूट किडनी डिजीजेस हुआ है, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं ओलिगोयूरिया, यानी कि स्कैंटी यूरिन, यानी कम सुसु आना। तो कितना सुसु आने से ओलिगोयूरिया हो जाता है? अगर आपको 400 एम एल से कम सुसु आ रहा है एक दिन में तो उसको बोलेंगे ओलिगोयूरिया वाला कंडीशन। ओके, ये आपके टेक्स्ट बुक की लाइन में दिया गया है अक्यूट रीनल फेलियर वाले क्लास इलेवेंथ एक्सक्रीशन चैप्टर। चलो next question, you have to select the correct pair of organism which carry out respiration through plasma membrane. Plasma membrane से कौन रेस्पिरेशन करता है? फ्लैट वर्म्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करते हैं, एनालिड यानी अर्थवर्म भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करते हैं। बट इंसेक्ट के पास ट्रैकियल ट्यूब्स होता है, जैसे कॉकरोच, इनके पास ऐसे ट्रैकिया होता है, तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन से नहीं करते हैं, तो ऑप्शन ए नहीं आएगा। बी, स्पॉन्जेस किससे करते हैं? ये बॉडी कैविटी से करते हैं, इनके पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन नहीं होता। सिलेंट्रेट्स बॉडी कैविटी से करते हैं, फ्लैट वर्म प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करता है। Correct, yes everybody, so option number B is wrong. Coelenterates body cavity, annelids plasma membrane, arachnid, arachnid यानी कि स्पाइडर, स्पाइडर के पास बुक लंग होता है, तो ये भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से रेस्पिरेशन नहीं करता। सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से रेस्पिरेशन कौन करेगा इधर पे? अच्छा सॉरी, स्पॉन्जेस और सिलेंट्रेट्स ये बॉडी कैविटी से तो कर रहे हैं, बट ये कैसे हैं? ये पॉरीफेरा फाइलम को बिलोंग करते हैं और इनकी बॉडी में पोर्स प्रेजेंट होते हैं, छेद प्रेजेंट होते हैं, ऐसे छोटे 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 पेयर्स पोर्स होते हैं और ये पोर्स उनकी बॉडी सरफेस पे प्रेजेंट हैं, तो ये अपने प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ही रेस्पिरेशन करते हैं। मतलब बॉडी कैविटी तो है इनके पास, बट ये रेस्पिरेशन कैसे करते हैं? मैंने सर्कुलेशन पढ़ लिया इधर पे, ये रेस्पिरेशन कैसे करते हैं? ये बॉडी कैविटी से रेस्पिरेशन करते हैं। फ्लैट वर्म तो बॉडी कैविटी से ही करता है, मतलब सॉरी बॉडी कैविटी से सर्कुलेशन करते हैं। रेस्पिरेशन यानी गैसियस एक्सचेंज, तो रेस्पिरेशन के लिए ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का इस्तेमाल करते हैं ये तीनों। और बाकी के जो सेल्स हैं, बाकी के जो सेल्स हैं ये ट्रैकियल ट्यूब से करता है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करता है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करता है, ये आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करता है, बट ये लंग से करता है। ये प्रोटिस्टा, स्पॉन्जेस और फिश, फिश के पास गिल्स प्रेजेंट होता है, स्पॉन्जेस प्लाज्मा मेम्ब्रेन से करते हैं और प्रोटिस्ट साइक्लो, साइक्लोसिस मूवमेंट से करते हैं। तो देखो ये आपको अलग अलग ऑप्शंस बताएं कि कौन कौन प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अपना रेस्पिरेशन करता है। यस एवरीबॉडी, चलो next question. Okay, so the oil stains are removed from the fabric with the help of which enzyme? देखो आपके कपड़े में अगर ऑयल लग जाता है तो ऑयल किससे बनता है? Oil is nothing but it is derived lipid, है ना। और लिपिड के बॉन्ड्स को ब्रेक डाउन करने के लिए हम कौन सा एंजाइम यूज करते हैं? मैंने आपको बताया था सोप में कौन सा एंजाइम डाला जाता है जिससे ऑयल निकल जाता है। इट कंटेन्स लाइपेज एंजाइम, जिससे हमारा जितना भी लिपिड या ऑयल है उसका स्टेन निकल जाता है। Next question, one NADH2 molecule yields how many ATP molecule? Class 11th respiration वाला चैप्टर याद करो, उसमें हमने पढ़ा था क्रेब्स साइकिल, ग्लाइकोलिसिस, सब में हमने पढ़ा था कि एक NADH2 से कितना एटीपी बनता है और एक FADH2 से कितना एटीपी बनता है। क्या पढ़ा था हमने? एक NADH2 से आपको 2.5 एटीपी मिलता है, यानी कि इसको हम 3 बोल सकते हैं, और एक FADH2 से 1.5 एटीपी मिलता है, यानी कि इसको हम 2 बोल सकते हैं। सो इसका राइट आंसर क्या आएगा? Option number 3। Next question, secondary succession कहाँ पे देखने को मिलता है? किसी न्यू पत्थर पे आपको सेकेंडरी सक्सेशन देखने को मिलता है क्या? नहीं, इधर प्राइमरी सक्सेशन होता है। हाँ, कोई लैंड ऐसी है जहां पे जो अभी अभी डिस्ट्रॉय हुई है और फिर वहां पे कोई नया ऑर्गेनिज्म ग्रो होना स्टार्ट हो रहा है, तो वो सेकेंडरी सक्सेशन होता है, क्योंकि पहले वहां पे कुछ था, वो डिस्ट्रॉय होने के बाद न्यू ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ स्टार्ट हुई, तो बेसिक रिसोर्सेज तो अवेलेबल थे ना उधर। हाँ, जहां पर पहले कोई ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट नहीं था उधर प्राइमरी सक्सेशन होगा, न्यू पॉन्ड में प्राइमरी सक्सेशन होगा। So only option number B is the right answer. ये देखो, जहां पे कोई चीज पहले से प्रेजेंट होती है लेकिन डिस्ट्रक्शन के बाद वहां पे जब न्यू ऑर्गेनिजम्स ग्रो होते हैं तो उसको हम सेकेंडरी सक्सेशन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो चलो ये हमारा आज का सेकेंड लास्ट सेशन है, ये ग्लाइकोलिसिस वाला पार्ट है। मैं आपको फिर से बोल देती हूँ आज आपको क्या क्या कमेंट करना है। आपको 2 मार्क्स कमेंट करने हैं। आज के आपको कितने मार्क्स मिले? यस, 50 में से आपने कितने मार्क्स स्कोर किए, और टोटल 100 में से सेशन 1 और 2 मिला के आपको 100 में से कितने मार्क्स मिले। अगर 60 के ऊपर है तो ओके ओके, 70 के ऊपर है तो गुड, 80 के ऊपर है तो वेरी गुड, 90 के ऊपर है तो वेरी वेरी गुड, और अगर 95 के ऊपर मार्क्स है तो एक्सीलेंट। ओके, तो इन ग्लाइकोलिसिस डिहाइड्रेशन यानी एच टू ओ मॉलिक्यूल्स कौन से स्टेप में निकलते हुए दिखाई देता है? सेकेंड लास्ट स्टेप, फॉस्फोग्लिसरेट से फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट जब बनता है। ये देखो यहाँ पे आपका डिहाइड्रेशन हो रहा है, यानी वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो रहा है, 2 फॉस्फोग्लिसरेट से 2 फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट, बाकी कहीं वाटर मॉलिक्यूल रिमूव नहीं हो रहा है। Okay, next last question of today's session, respiratory question. R Q value यानी respiratory quotient. So value of R Q is variable due to, R Q की वैल्यू कब चेंज होती है बच्चों? जब आपका प्रोडक्ट चेंज होता है, जब आपका टेम्परेचर बदलता है, जब आपका एंजाइम बदलता है, या जब आपका सबस्ट्रेट बदलता है। देखो हमने पढ़ा है कि R Q is nothing but amount of O two and C O two liberated and consumed, है ना। प्रोटीन्स का अलग, कार्बोहाइड्रेट्स का अलग, फैट्स का अलग। ये देखो what is your R two ratio of volume of C O two released, यानी कितना सी ओ टू आपने छोड़ा और कितना ओ टू आपने यूज किया, इसकी वैल्यू को हम बोलते हैं आर क्यू, करेक्ट। तो कार्बोहाइड्रेट्स का आर क्यू वैल्यू कितना होता है? 1। आपके फैट्स का आर क्यू वैल्यू कितना होता है, लेस देन वन। आपके आ, ये देखो 0.7, और प्रोटीन का आर क्यू वैल्यू कितना होता है, 0.9। तो आप कौन सा सबस्ट्रेट यूज कर रहे हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। It depends on the type of respiratory substrate. आपका आर क्यू वैल्यू किसके ऊपर डिपेंड करता है, रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट के ऊपर। तो ये तीनों आर क्यू वैल्यू याद रखो। कार्बोहाइड्रेट की वन है, फैट की 0.7 है, प्रोटीन की 0.9 है। ओके ऑल राइट, तो आई होप कि आपको आज का सेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और काफी ज्यादा यूजफुल रहा होगा। अगर अब तक आपने हमारा नीट वाला चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी Gyanlab एनसीईआरटी चैनल के मेंबर बन जाओ, क्योंकि इसमें बहुत जल्द नीट 2022 के नेक्स्ट चैप्टर का पीवाईक्यू एमसीक्यू मैं लेकर आने वाली हूँ। यस एवरीबॉडी, और साथ ही साथ आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन करके रखें ताकि यहाँ पर आपको बाकी के चैप्टर्स की पीडीएफ मिलती रहे, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो, फिजिक्स की। आई होप आपको ये सेशंस अटेंड करने में काफी मजा आ रहा है, काफी एंटरटेनिंग लग रहे हैं। पढ़ाई के साथ साथ मनोरंजन तो जरूरी होता है, तो आपके मनोरंजन और एंटरटेनमेंट के लिए हमने ये चैनल बनाई है लाइफ बफरिंग, आप इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्लीज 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 अपने मार्क्स कमेंट करके जरूर बताएं। फिजिक्स के सेशंस अपलोड होते हैं तो फिजिक्स के मार्क्स कमेंट करके बताओ, बायो के मार्क्स कमेंट करके बताओ, ताकि हमको पता चले कि कौन सा बच्चा कितना पढ़ाई कर रहा है, किसकी कितनी मेहनत हुई है, किसकी कितनी मेहनत नहीं हुई है। वन शॉट वीडियो देखो, थ्योरी रीड करो, एमसीक्यू प्रैक्टिस करो, आपके लिए सारा मटेरियल हमारी चैनल पे अवेलेबल है। बस इसी तरीके से आप हमें सपोर्ट दिखाते रहिए, अपना प्यार देते रहिए और हम आपके लिए मेहनत करते रहेंगे। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये बहुत सेल्फिश पना होता है। चैनल को देख रहे हो, वीडियो देख रहे हो, लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वीडियो को डेली नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करो ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, सेल्फिश मत बनो, उनका भी फायदा होने दो। और वीडियो अच्छी लगे तो लास्ट में लाइक कर देना ताकि मुझे अच्छा लगे। सो, मिलते हैं जल्दी, मुझे सबके मार्क्स कमेंट में दिखाई देने चाहिए, उसके बाद ही मैं नेक्स्ट शिफ्ट लेकर आऊंगी। तब तक तैयारी चालू रखो, वन शॉट पढ़ते रहो और आपको डिटेल चैप्टर के एमसीक्यूज भी मिलते रहेंगे। तो bye bye everybody, I will see you very soon, all the best for your next session. तब तक के लिए थैंक यू, स्टे ट्यून्ड।